हेलो आप आप सबी लोग बहुत अच्छे होंगे और आज हमारे हमारे कुछ फ्रेंड साय हुए है जहां पे हम पहले रहते थे ना तो वहीं पे वो लोग भी रहते थे तो वो लोग पिछले साल घर ले लिए यह कोविड शुरू होने से पहले तो मैं घर गई थी तो उसके ब बाट्राप मेंचेंन, संट्रूंट कर अखे एक रही होंगे हो यह मतने करने गही ज़ंगा है कि आ इन पर लोग आणे का के भी दूद्वाक में का अ्यश्य करते हैं मी सब्सक इस अपनी को सबचे तो मस्त भूंते हैं लेकिन अपना बच्चा पार नहीर देखके फिरNew ब् मोहित कर लेता है उसको तो इसलिए उसका सोचते ही इसका स्ट्रॉलर तो रहना चाहिए बांध के रखो उसको उसके अंदर फिर यह नहीं जाएगी तो वही है और आप लोग के साथ एक और चीज़ करना था अभी तो कुछ-कुछ चीज़े मैं लेकर आई हूं जैसे पेंटि से लेकर आई थी तो कैनेडा में डॉलर मग बहुत ही सस्ता ऑप्शन है घर बर सजाने का तो और यह सीजन वाले जो डेकोर होते हैं उसमें मुझे लगता निकिते पैसे लगा दो बच्चा है तोड वोड दिया भी तो में लेकर आई थी बहुत क्यूट सा तो आते ही उसने एक पूरा ऐसा बैग रहता है उससे तो निकाल चुकियों मैं तो चार पाच पंकिन्स और कुछ-कुछ चीज़े उसके अंदर रहती है चोटे बड़े से पंकिन्स रहते हैं और यह था तो जो चीज़े हैं कुछ-कुछ तो इशानवी खेल रही थी तो वह लेकर चली गई पूरा अभी हैलोवीन मोड में चल रही है मैं दिकाते हैं यह है क्यूट सा कैंडल की प्रजंस अच्छी है यह फूर डॉलर का है के कैंडल तो और इसके साथ में यह पता नहीं किस चीज़े यूज होगा बट मैंने सुचा है कि इसके उपर ऐसे कुछ रख दूंगी तो अ पूरा क्राक्स अगया इसको भी गिरा दिया उसने अगर यह किसी और चीज़ का होता तो टूटी गया होता यह भी एक चोटा से है स्टोन पर ऐसे किया हुआ यह काफी मतलब क्यूट लग रहा है यह टू डॉलर का है और यह है है हैलोवीन की डेकोरेशन में यह समना हो तो 1.25 तो यह अच्छा है अपना लगाओ निकालो कुछ दिवार पर कुछ रहता नहीं है इसका मैंने पहले भी यूज किया तो बच्छो टाइप का लगता है बट मुझे तो स्टिकर्स अच्छा लगता है तो मैं ले ही आती हूँ यह एक इसा यह काफी अच्छा लग रहा थ यह बुरा नहीं लग रहा है एक्ट किन डॉल्स का तो डॉलर्स का है तो यह के बहुत ही कुठ लग रहा है यह झाल सिंसुम्किन राफोаются प्यारा लग रहे हैं यह जो प्यारा लग रहे हैं यह लोग लिखके आए थे बहुत अच्छा फ्रेग्रेंस है इसका यह कुछ ऐसा है इसका जो लेड है यह भी काफी सुन्दर है इस पैसे डिटेलिंग है थैंक यू सो मच भाईया बाभी आपके तो मुझे बहुत पसंद इसको भी कहीं पर यूज कर सकते हैं वैसा मैं और लेक्याओंगी कुछ कुछ चीजें तो मैंने बहुत जल्दी जल्दी में इस सारी चीजें लीती और अभी देखती हूँ और क्या ले आती हूँ उसके बाद मैं आप लोगों साथ पूरा डेकॉरेट करके शेर करूंगे लिए पींगा वहां तो तब तक आप यह वीडियो है करिये हम लोग जा रहें जहां तो अभी मैं अनुको सब दिखाती हूं कहां कहां हम गये और क्या की अब ज़ल्यी वीडियो स्टार्ट करते हैं और अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगता है तो प्लिज मेरे चैन जैसा मैंने आप लोगों पहले ही बताए कि कैनेडा में ओटम अभी आ चुका है वाल काफी अच्छा यहां पे देखने को मिलता है यहां पे बहुत खुबसूरत कलर्स आते हैं तो हमने सुचा ज्यादा दूर नहीं जाते हैं पांस में कोई जगर जो है हम एक्स्प्लोर करते बचे भी काफी लेट उठे तो ज्यादा टाइम बचा नहीं तो हमने सुचा कि मुस्कोका की तरफ चलते हैं मुस्कोका यहां से ज्यादा दूर नहीं है एक घंटी की ड्राइव है तो वो अच्छा है और मुस्कोका आप एक ऐसा रिजनेट है और फॉल कलर भी काफी अच् जो लगा रही है जबकि धूब बिल्कुल नहीं है तो हलके बहुत धूब लग रही है वो भी इनको बहुत चुब रही है आखों में शायद तो नॉर्मली यह सोई जाती है रास्ते में थोड़ी देर में सोई जाएगी बट अभी थोड़ा रास्ता एंजॉय कर रही है इस अभी जबी सो जाए तो अभी रास्ते में हम लोगों को ऐसे कुछ-कुछ पत्तों के चींच हुए दिखाई दे रहा है तो औरेंज कलर तो मेरी बेटी का फेवरेट कलर है तो वो शायद इसलिए देख रही है चारो तरफ तो जबी यह सो जाएगी तो मैं आगे जाके है सामने ही लेक दिखाई दे रही है तो यह पार्क जो है इसका नाम है हैना पार्क बट यह मौसम भी थोड़ा सा जीब हो रहा है इस हो जैसे हम लोग अभी यहां पर देख रहे हैं कहां पर फोटो अगरा अच्छी आ सकती है तो वैसा कुछ नजर नहीं आ रहा था क्योंक कि हमारी फोटोस जो है अच्छी आ सके और यहां से काफी दूर पीछे में दिख रहा था जो कलर्स है फॉल के उतना भी विजिबल नहीं था यहां पर जादा हर्याली थी अभी भी तो अभी तो हम लोग बस यहां पर ऐसे ही आयते हैं ऐसा भी नहीं था कि हमें पुरा फॉल का डेस्टनेशन चाहिए था जहां पर की अच्छे से कलर्स है हुए हूं तो बस वैसे ही आयते हम लोग थोड़ा देखके कि पार्क वगरा सही हो स्ट्रॉलर लेके जा सकें नहीं थोड़ा इनको इधर-दर घुमाया जा रहा है ताकि इन लों का ध्यान पानी से हट जाए बट कहां इतना ध्यान हटने वाला है एक बार देख लिया तो देख लिया फिर इनको तो फिर फोन देना पड़ा कि भाई फोन में बीजी रहो नहीं तो बलकुल तोड़ ताड़ क तो यह अपना इनको थोड़ा ऐसे खेल खेल के बनाय जा रहा है कि थोड़ा भूल जाओ इनको भी शायद चाहिए अच्छा नहीं लग रहा है कुछ भी कि मुझसे छोटे बच्चे के पास है और मेरे पास नहीं बट कोई बात नहीं और इनका मुह देखो तब भी सड़ा हु तो फिर अच्छा नहीं लगता और ठंड भी नहीं है यहाँ पे हमारे फोटोग्राफर साहब चले गए वहाँ दोड़ते हुए कि यहाँ पे फोटो अच्छी आएगी एकदम बिल्कुल तो हम लोग भी सोचे कि चलो भाई देख लेते हैं अच्छी फोटो आती है वहाँ पे फोटो अच्छी आ रही थी क्योंकि अभी देखे थोड़ा सा उजाला भी हो चुका है तो यही धूप चाहों का खेल हो रहा था और हम लोग भी थोड़ा सा टहल के अब निकलने की तैयारी में थे कि अब चलते हैं वापस क्योंकि काफी लेट आया हुए थे तो ज्यादा शाम नहीं करना था बस ऐसे थोड़ा बहुत घर में बैठे हुए था हम लोग सुचे थोड़ा घूम के आते हैं तो आ गयते बस इसके बाद हम लोग यहां पर गया है यह थोड़ा सा टाउन वाला एरिया है मुस्कोका का काफी चोटा सा शहर है बट बहुत सुन्दर है तो अच्छा लगा मुझे बहुत यह शहर चोटा सा और यहां पर म्यूजियम है कुछ और यहां पर यह उपर ब्रिज पर हम लोग खड़े हुए हैं और नीचे इसके देखने में काफी अच्छा लग रहा था बट मुझे काफी ड़ लग रहा था क्योंकि गाड़ियां बार बार आ जा रही थी तो ऐसा लग रहा था मेरे हाथ से फोन चूटा जादा देर तक वहां नहीं थे थोड़ी देर ही ऐसे टहले यहां से रोड के नीचे से भी था उदर पीछे जो दीख रहा है बट हम लोग उदर नहीं गए क्योंकि बारेश वाला मौसम भी हो रहा था और हम भी बहुत जादा थकना नहीं चाह रहे थे अभ भी हो गई तो अभी हम लोग जब निकलने की तैयारी करे थे यहां पर हम लोग खड़े हैं मुसको का इंपोरियम के सामने और यहां पूरा एक ग्रूप ही आया पूरा विंटेज कार लेके और बहुत सुंदर सुंदर कार्स थी वावे पुरानी पुरानी तो देखके बिलोग यहीं पर एंड करते हैं और आई होप आपको आज का यह व्लॉग अच्छा लगा होगा और अगर आपको आज का यह व्लॉग अच्छा लगा ओ तो प्लीज दो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब टू मैं चैनल मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक बाई बाई बाइ बाइ